जय माता दी आप सभी को। और नवरात्रि का चौथा दिन है और यहाँ पर हो रही है हमारी पूजा। और मेरी हमेशा माता रानी से यही प्रार्थना होती है कि माता रानी हमारे घर में सुख शांति बनाए रखें और कोई भी मतलब कोई भी अब परेशानी ना आए, क्योंकि बहुत ज़्यादा परेशानियाँ झेली हैं मैंने, तो अब कोई परेशानी ना आए और आप सबके ऊपर भी माता रानी की कृपा बनी रहे।
Hello my YouTube family, Radhe Radhe. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत बहुत अच्छे होंगे और आप सभी का welcome है आपके अपने Sunita Sharma vlog पर। और कई दिन बाद मैं ब्लॉग शेयर कर रही हूँ। पहले दिन किया था और फिर उसके बाद मैं आज बना रही हूँ। आज फ्राइडे है और अभी प्रिया मार्केट गई है। अभी शाम के साढ़े छः बज रहे हैं। अभी चाय वाय पी के और इधर ही बैठ गई थी अब, क्योंकि दीपक जलाना है, पहले दीपक जलाऊंगी और उसके बाद मैं बाकी के काम करूंगी। आजकल ऐसे ही हो रहा ना, <laughs> सुबह को पूजा वगैरह में लग जाते हैं तो कोई ब्लॉग शूट नहीं करती, और वैसे भी बहुत कम लोग देख रहे हैं तो इस वजह से ना कुछ मन भी नहीं करता। तो अभी मैंने दो तीन दिन बीच में शॉर्ट वीडियो शेयर किए हैं, लेकिन ब्लॉग नहीं बनाया है मैंने। और लेकिन मेरा मन करता है आप लोगों से बात करने का <laughs> तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को सपोर्ट करिए, आगे शेयर करिए, तो ताकि मैं बहुत अच्छे अच्छे वीडियो लेकर आऊँ। क्योंकि पता है जब हम हमें पता लगता है ना कि हमें काफ़ी लोग देख रहे हैं, तो इस वजह से फिर और भी ज़्यादा अच्छा करने का मन करता है। लेकिन अभी ना थोड़ा डाउन सा हो जाता है कि मतलब बहुत कम लोग देख रहे हैं। तो अभी प्रिया सामान लेने गई हैं कुछ, क्योंकि फ्राइडे को हमारे यहाँ मार्केट लगता है, सब्जी बाज़ार लगता है, तो कुछ सामान जो नहीं है वो लेकर आएंगी। और बाकी हम दोनों का व्रत है, मेरा और प्रिया का। और बाकी मम्मी और बड़ा वाला बेटा हो, उन दोनों के लिए खाना बनता है सुबह को, तो वही हो जाता है कि सुबह को थोड़ा सा कुछ बना दो खाना पीना, और बाकी पूजा पाठ में वो सब थोड़ा सा देर हो जाती है। तो सुबह से कोई ब्लॉग शुरू नहीं किया और अभी भी नहीं करने वाली थी। सुबह वैसे पूजा पाठ कब किया था थोड़ा बहुत, लेकिन अभी मैं बनाने वाली नहीं थी। फिर वही है ना कि याद आ जाती है, मोबाइल उठ ही जाता है हाथ में। तो अभी चलूँगी, पहले पूजा करूँगी और उसके बाद मैं करूँगी किचन के काम। और आजकल ना मैं साड़ी पहन रही हूँ <laughs> ज़्यादातर, मैं डेली मतलब अभी नवरात्रि में तो पूरे साड़ी पहन रही हूँ। नवरात्रि से एक दिन पहले से शुरू की थी और अभी रोज़ साड़ी ही पहन रही हूँ। और वैसे शॉर्ट वीडियो शेयर कर देती हूँ तो आप लोगों ने देखी होगी, साड़ी पहन रही हूँ डेली का। और इस बहाने से ये भी काम आ जाती है, नहीं काफ़ी टाइम से रखी घूम रही हूँ, बहुत पुरानी पुरानी साड़ियाँ हैं, लेकिन वही है पहनी नहीं जाती हैं। सूट जब पहनना शुरू कर देते हैं ना तो साड़ियाँ तो बिल्कुल फिर मतलब अच्छा ही नहीं लगता। वैसे देखने में साड़ियाँ ही अच्छी लगती है, लेकिन जब काम करते हैं ना, शाम को भी कभी-कभी ऐसा मन करता है ना पहले साड़ी चेंज कर दूँ तब काम करूँगी, क्योंकि बर्तन वगैरह करते हैं, साफ़ करते हैं तो वो छींट वीट सी आ जाती है ना, तो इस वजह से। और चलिए तो अपनी पूजा कर लेती हूँ पहले और फिर देखते हैं क्या बनाना है आज व्रत का। तो आजकल शाम को व्रत का कुछ ना कुछ बनता ही है और वो मैं आप लोगों से शेयर कर रही हूँ, चाहे तो वो मतलब व्लॉग बन जाए या फिर शॉर्ट वीडियो में शेयर कर देती हूँ। तो बने रहिए पूरे व्लॉग में और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट कीजिए। तो अभी मैं
अभी मैं बना रही हूँ व्रत वाली सब्जी। तो यहाँ पर मैंने आलूओं को छील लिया है बॉईल करके और दो टमाटर काट लिए हैं, दो हरी मिर्ची काट लिए हैं। थोड़ा सा यहाँ पर कढ़ाई में देसी घी गरम कर लिया है दो चम्मच के करीब, और उसमें डाला है मैंने जीरा। जीरा डालने के बाद में डाल दिया है मैंने जो टमाटर और हरी मिर्च काट के रखी हैं वो डाल दिए हैं इसमें। तो इनको थोड़ा सा भून लूँगी पहले सब्जी की तरह, जैसे बाकी सब्जियाँ बनती हैं उसी तरीके से। और उसके बाद में मसाले तो बहुत ज़्यादा नहीं जाते हैं इसमें, तो इसमें डालूँगी काली मिर्च का पाउडर और जो सेंधा नमक, व्रत वाला जो नमक होता है वो डालूँगी बस, और कुछ भी नहीं डालूँगी। और उससे ही हमारी सब्जी जो है बनकर टेस्टी सी सब तैयार हो जाएगी। और जो मैं जैसे इसमें डालना होता है ना, जो भी चीज़ें डालनी होती है मुझे, वो अलग डब्बे में होती है। वैसे व्रत वाली तो होती है ही, जैसे जीरा लिया है ना मैंने, तो वो भी अलग डब्बे में लिया है, मतलब मसालदानी में से नहीं लिया है। और यहाँ पर मैं दो ही आलू डालूँगी, क्योंकि दो जन दो कटोरी सब्जी बनानी है तो आराम से दो कटोरी सब्जी बन जाएगी दो आलूओं में, क्योंकि आलू जो है बाद में पराठे में भी यूज होने हैं, तो इस वजह से मतलब दोनों चीज़ें बना दूँगी। और यहाँ पर आलू को मैंने मैश करके इसमें डाल दिया है और आधा गिलास के करीब डाला है मैंने पानी, क्योंकि ज़्यादा जो है मतलब तरी वाली नहीं बना रही हूँ, मतलब इसी तरीके की अच्छी लगती है व्रत में सब्जी। तो देखिए कुछ भी मसाला नहीं डाला, लेकिन कलर देखिए कितना अच्छा सा कलर आया है ना, जो टमाटर का कलर है और हरी मिर्ची। और ऊपर से डाल दूँगी खूब सारा धनिया पत्ती, जो कि इससे बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है ये वाली सब्जी। और ये सारी चीज़ें ना व्रत में ही अच्छी लगती हैं, जब व्रत होता है ना तभी अच्छी लगती हैं। और साइड में मैंने अभी प्रिया सब्जी वगैरह लेकर आई थी ना, तो उसके लिए मैंने लौकी मंगाई थी। तो इसमें लौकी आधा सा, मतलब बहुत छोटे साइज़ की लौकी में से आधा लौकी मैंने बॉईल कर ली थी, मतलब कद्दूकस करके। और यहाँ पर मैंने दही ली है।
तो उसको अच्छे से फेंट लिया है और उसमें लौकी को मतलब छान कर डाल दिया है और इसमें भी ज़्यादा मसाले नहीं जाते हैं। इसमें डालूँगी नमक और जीरा जो है मैंने अलग से भुना है इसका, अभी भुना है तवे पर। तो यही डालकर और थोड़ी काली मिर्च का पाउडर डालकर, थोड़ा सा धनिया पत्ती डालकर और देखो टेस्टी सा रायता बनकर तैयार हो चुका है। और उधर बन, अब लग लग चुकी हूँ आटा मारने के लिए। तो यहाँ पर मैंने जो आलू थे ना, तीन आलू लिए हैं इसमें मैंने और ये इनको मैंने कद्दूकस कर लिया है आलूओं को। वैसे इसी में आटा लग जाता है गरम गरम जब बनाते हैं ना हम, आलू गरम होते हैं तो इसी में लग जाता है, लेकिन मैं हल्का हल्का सा पानी डालकर, क्योंकि टाइट लग रहा है मुझे, तो उससे मैं बना लूँगी इसको आटे को। और ये मतलब पराठे बना रही हूँ मैं, पूड़ी नहीं बना रही हूँ, क्योंकि पूड़ी क्या होता है थोड़ा सा मतलब एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा ऑयल चला जाता है उसमें, तो वो नहीं बना रही हूँ मैं। और देखिए इस तरीके से धीरे धीरे करके आटा अच्छे से लग चुका है। और उसके बाद में मैं थोड़ा सा एक चम्मच के करीब इसमें देसी घी डालूँगी। और देसी घी से क्या है, हमारी जो मतलब चिपकेगा नहीं जो आटा है, अच्छे से सेट हो जाएगा। और थोड़ी देर के लिए इसको रख दूँगी। जितनी देर मैं हाथ वाथ धोऊंगी, बर्तन धोऊंगी, उतनी देर में ये आटा सेट हो जाएगा। तो पराठे भी तैयार कर लेते हैं साथ ही साथ। तो यहाँ पर लग गई हूँ मैं पराठे बनाने के लिए। और जब हम देसी घी के पराठे बनाते हैं ना, बहुत ज़्यादा धुआं धुआं सा हो जाता है एक साथ किचन में। तो मैं क्योंकि पराठे वगैरह हैं तो देसी घी में ही बना लेती हूँ व्रत का। और यहाँ पर हल्का सा जो है लोई बनाकर और दो बेलन के करीब लगाकर उसमें, और फिर मैं हाथों से जैसे कि हम मक्के के पराठे बनाते हैं ना, उस तरीके से मैं इसको बना लूँगी। और ये जो है पलटने में नहीं आते <laughs> मतलब जो करछली है उससे पलटने में नहीं आते। इसको अच्छे से मतलब चिमटा से अच्छे बन जाते हैं ये, लेकिन मैं इसी से कोशिश कर रही हूँ। एक दो पराठे मैंने इसी से बनाए, फिर जो है चिमटा से बनाए। तो ये बहुत टेस्टी से जो है पराठे लगते हैं। और सब्जी रायता, रायता क्या होता है, ये जो कूटू होता है ना हमारा गरम होता है, तो गरम की वजह से ना इसके साथ अगर लौकी का रायता वगैरह बना लो ना तो ये गर्मी नहीं करता है, क्योंकि लौकी ठंडी होती है, तो रायता तो ज़रूर बनाना चाहिए इसके साथ में। तो देखो पराठे जो है सिक कर तैयार। धुआं जो बता रही थी मैं, देखो कितना धुआं आता है। इसको ज़रा सा भी घी लगाएंगे ना हम तो इस पर धुआं आ जाएगा। तो इस तरीके से हमारे पराठे जो है बनकर तैयार हो चुके हैं। और साइड में मैंने प्लेट भी तैयार कर ली है, क्योंकि इसका भोग लगाना है। पहले पहले माता रानी का भोग लगेगा, उसके बाद में ये प्लेट जो है प्रिया को ही जाएगी। और वैसे भी वो प्लेट में से पहले दिखाने के लिए मतलब लगा दूँगी, लेकिन वो फिर भी निकालेंगी उसमें से, अपने जो हो लेना होगा ना वही लेंगी। तो इस तरीके से देखो मेरे पराठे टेस्टी से बनकर तैयार हो चुके हैं, प्लेट भी लग चुकी है। और ये मिठाई जो बना कर रखी थी ये भी रख ली है प्लेट में, सब्जी, रायता, पराठे। तो अभी भोग लगा देते हैं, आप सब भी आ जाइए खाने के लिए। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Bye bye.